लंबी आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए हमने दो इंच चौड़ा दो कलर का लंबा सा कपड़ा लिया है। दोनों कपड़े को हमें ऐसे ज्वाइंट करते हुए इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागा को कट करते हुए कपड़े के दूसरे साइड में भी हम सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागा को कट करके कपड़े को सीधा करेंगे। तो कोई भी हम नोकीली सी चीज़ की सहायता से कपड़े को ऐसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए, आपको ऐसे यहाँ से अच्छे से सीधा कर लेना है। इसे सीधा करने के बाद हमें इसे इस्त्री कर लेना है। तो बीच में हम ऐसे इस्त्री करेंगे जिससे हमारा दो कलर का डिज़ाइन आएगा। अब हमें ऐसे फोल्ड करके हमें चौकोर शेप डिब्बे वाली साइज में इस डिज़ाइन को तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, ऐसे हम फोल्ड करके चौकोर शेप में इस डिज़ाइन को तैयार कर लेंगे। यहाँ से सिलाई चलाते हुए हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ऐसी हमें छः डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए, हमने ऐसी छः डिज़ाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम ग्यारह इंच लंबा एक कागज़ लेंगे। कागज़ की चौड़ाई दो इंच है। कागज़ पर हम डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमें ऐसे डिज़ाइन को लगा देना है। थोड़ी थोड़ी दूरी पे हम सारे डिज़ाइन को ऐसे लगाते हुए इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद डिज़ाइन के दूसरे साइड में भी हमें सिलाई चला लेनी है। अब हमें किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कागज़ की कटिंग कर लेनी है। इस डिज़ाइन को तैयार करने के बाद अब हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की लंबाई बाईस इंच है और कपड़े की चौड़ाई दो इंच है। सेम साइज का आपको भी कपड़ा लेना है। अब हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ से कट कर लेंगे। कपड़े को ओपन करते हुए हमें डिज़ाइन के ऊपर ऐसे लगाना है और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन को सीधा करते हुए हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। कपड़े को फोल्ड करते समय इस बात का ध्यान रखिए कि फोल्ड किया हुआ कपड़ा आपका एक साइज में होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए, हमारी एक साइड की लाइन कंप्लीट हो चली है। हमें दूसरे साइड में भी बिल्कुल इसी तरीके से चौड़ी पट्टी वाली सिलाई कर लेनी है। दोनों साइड में हमने कपड़े को फोल्ड करके सिलाई कर ली है। अब हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। आस्तीन की लंबाई हमने इक्कीस इंच ली है। ऊपर की साइज़ जो है वो आप अपने हिसाब से लेंगे, जो आपका आस्तीन का साइज़ है। नीचे का साइज़ जो है वो हम आपको बताएंगे कि कितना आपको साइज़ लेना है नीचे से। तो ये देखिए, सत्ताईस इंच है नीचे का साइज़। कपड़े की चौड़ाई आपको सत्ताईस इंच लेनी है। अब हम कपड़े में यहाँ से ऐसे चूनट बना लेंगे।
थोड़ा बड़ा बड़ा हमें चुनट बनाना है, छोटा छोटा ज़्यादा हमें चुनट नहीं बनाना है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें इस चुनट के ऊपर चौड़ी पट्टी वाली डिज़ाइन को लगाना है। तो ये देखिए, चौड़ी पट्टी वाली डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ से हम सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमें कपड़े को फोल्ड करके सिलाई चला लेनी है। सिलाई को हमें यहाँ पे स्टॉप कर देना है और यहाँ से सिलाई को डबल करते हुए अच्छे से लॉक कर देना है। ये देखिए, यहाँ पे हम सिलाई को डबल करके अच्छे से धागे को लॉक कर देंगे। अब हम धागे को कट करेंगे। अब जो हमारी चौड़ी पट्टी वाली डोरी है उसमें हमें फुलैना लगाना है। तो एक छोटे से कपड़े में हम कोने की साइड में डोरी को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। डोरी को सीधा करते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट कर लेंगे। सारे डोरी में हमें ऐसे फुलैने लगा लेने हैं। अब हम किनारे की साइड से यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करने के बाद डिज़ाइन में से हमें कागज़ को निकाल देना है। तो फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन बन चला है। अब हम कपड़े को सीधा करेंगे। सीधा करने पे हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा, जो आप पे बहुत ही सुंदर लगेगा। आप इस डिज़ाइन को सूट के बाजू में भी बना सकते हैं, ब्लाउज के बाजू में भी बना सकते हैं और टॉप के बाजू में भी बना सकते हैं। तो आपको हमारी डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching my video.